तो दोस्तों, कुछ दिन पहले मैं आप लोगों को एक वीडियो के माध्यम से बताया था कि किस तरीके से Eurofighter Typhoon एयरक्राफ्टों में फॉल्टी पार्ट्स पाने के बाद इन एयरक्राफ्टों को जर्मन एयरफोर्स के द्वारा Grounded कर दिया गया। उसके बाद खबर आया कि F eighteen super hornet एयरक्राफ्टों में भी ऐसा ही फॉल्ट है, जिस कारण उन एयरक्राफ्टों को भी ग्राउंड कर दिया गया है। और अब दोस्तों, अमेरिका के लिए एक बड़ा चिंता का विषय यह है कि सेम फॉल्ट के कारण अमेरिका के द्वारा अपने संपूर्ण F-35 fifth generation के फाइटर aircraft के बेड़े को ही Grounded करना पड़ा। पर दोस्तों, इसके साथ साथ अब भारत के लिए भी चिंता बढ़ रहा है, क्योंकि भारत के Tejas एयरक्राफ्टों में भी सेम फॉल्ट होने का संभावनाएं हैं। और आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि अमेरिका के तरफ से और यूरोप के देशों के तरफ से क्यों अपने एयरक्राफ्टों को एक के बाद एक Grounded किया जा रहा है, जबकि भारत के लिए भी ऐसा सेम डर क्यों है। तो डिटेल में जानने के लिए वीडियो के आखिर तक बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कीजिए। दोस्तों, अमेरिका के मीडिया रिपोर्टों के द्वारा शुक्रवार के दिन जानकारी दिया गया है कि अमेरिकी एयरफोर्स के जो F-35 एयरक्राफ्टों के fleet है उसे संपूर्ण रूप से Grounded कर दिया गया है। और दोस्तों, Grounded करने के पीछे कारण के रूप में बताया जा रहा है कि एयरक्राफ्टों में इस्तेमाल होने वाले मार्टिन ब्रेकर के जो ejection seat है उसमें कुछ फॉल्टी कंपोनेंट्स है जो एक तरीके से इन सीटों के फंक्शंस को बाधित करता है। और दोस्तों, अगर ऐसे सीटों के फंक्शंस को बाधित किया जाता है तो एयरक्राफ्टों के पायलटों के सेफ्टी के ऊपर भी सवाल बन सकता है, क्योंकि इस तरीके के सीट का ही इस्तेमाल पायलटों के सेफ्टी के लिए किया जाता है। जब aircraft फ्लाई के दरमियान किसी खराबी का शिकार होता है या दुश्मन के मिसाइलों का शिकार होता है तो पायलट ejection seat का इस्तेमाल करते हुए सेफली aircraft से बाहर निकल जाते हैं और फिर पैराशूट करके जमीन पे आते हैं। हालांकि दोस्तों, इसके बारे में कंफर्मेशन एयरफोर्स के कॉम्बैट कमांड के अधिकारियों के तरफ से भी ईमेल के थ्रू मीडिया हाउसेस को दिया गया है और उनका कहना है कि ये जो एयरक्राफ्टों को Grounded किया गया है ये टेम्पररी है और जल्द ही एयरक्राफ्टों को फिर से फ्लाई किया जाएगा। हालांकि दोस्तों, अमेरिका के वरिष्ठ अधिकारियों की तरफ से बताया तो जा रहा है कि इसे लेके जांच किया जा रहा है और जल्द ही जांच समाप्त होने के बाद प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट कर लिया जाएगा। लेकिन अमेरिका के लिए चिंता का विषय इसीलिए भी है क्योंकि एक दिन पहले मतलब Thursday के दिन ही यूएस एयरफोर्स के एजुकेशन एंड Training Command के तरफ से करीब करीब 300 ट्रेनिंग एयरक्राफ्टों को भी ग्राउंड किया गया है और इसमें भी सेम ejection seat का ही इशू है। हालांकि उससे एक दिन पहले मतलब Wednesday के दिन US Navy के तरफ से भी लगभग इसी तरीके का जानकारी दिया गया और नेवी के तरफ से ये तो कंफर्म नहीं किया गया कि कितने एयरक्राफ्टों को Grounded किया गया है, लेकिन नेवी के द्वारा भी काफी बड़े मात्रा के ट्रेनिंग और कॉम्बैट एयरक्राफ्टों को सेम कारण के वजह से Grounded कर दिया गया। तो बताया जा रहा है कि ejection seats में एक तरीके का cartridge का इस्तेमाल किया जाता है जो एयरक्राफ्टों के इन सीटों को इजेक्ट करने में मदद करता है और फॉल्ट फिलहाल उसी cartridge में है, जिसे बदलना इतना बड़ा बात नहीं है। लेकिन एक साथ सभी एयरक्राफ्टों में इस तरीके के फॉल्ट आने के बाद एक सवाल इसलिए भी बना हुआ है क्योंकि इससे पहले अगर कोई दुर्घटना घट जाता तो उसमें पायलट के लाइफ रिस्क में आ सकता था। हालांकि दोस्तों, अमेरिका के बाहर भी इस तरीके के सेम प्रॉब्लम दिखाई दिया है और रिपोर्ट में बताया जा रहा है कि यूनाइटेड किंगडम के Eurofighter Typhoon और Red Arrow air show demonstration team के एयरक्राफ्टों में भी सेम फॉल्ट है। पर दोस्तों, ये जो विषय है, ये केवल मात्र अमेरिका या फिर यूरोप के देशों के लिए चिंता का विषय नहीं है, बल्कि अन्य देशों के लिए भी चिंता का विषय है। इवन भारत के लिए भी एक बड़ा चिंता का विषय इसलिए भी है क्योंकि इंडियन एयरफोर्स के एयरक्राफ्टों में भी मार्टिन ब्रेकर के ejection seats का इस्तेमाल किया जा रहा है। दोस्तों, यहाँ पे आपके जानकारी के लिए बता दूं कि स्वदेशी Tejas एयरक्राफ्टों में भी मार्टिन ब्रेकर के ही ejection seats का इस्तेमाल हो रहा है। इवन बीएई हॉक एयरक्राफ्ट जो कि इंडिया के द्वारा बड़े मात्रा में एडवांस जेट ट्रेनर एयरक्राफ्ट के रूप में इस्तेमाल किया जा रहा है और एयरफोर्स के बेड़े के पास जो 106 ऐसे एयरक्राफ्ट है तो वहीं पे नेवी के पास करीबन 32 ऐसा एयरक्राफ्ट है, इनमें भी सेम मार्टिन ब्रेकर के जीरो जीरो ejection seat का इस्तेमाल किया गया है। मतलब दोस्तों, ये फॉल्ट इन एयरक्राफ्टों के सीट्स में भी हो सकता है, जो कि इन एयरक्राफ्टों के लिए भी एक प्रॉब्लम का कारण बन सकता है। इवन अगर ऐसा फॉल्ट जांच से निकलता है तो शायद इन एयरक्राफ्टों को भी फॉल्ट दूर होने तक Grounded किया जा सकता है। हालांकि इंडिया के तरफ से अब तक इसे लेके ऐसा कोई जानकारी नहीं आया है और ना ही इंडियन एयरफोर्स के द्वारा मार्टिन ब्रेकर के ejection seats को लेकर किसी भी तरीके का कोई जानकारी दिया गया है। हालांकि दोस्तों, देखा जाए तो इंडिया के अंदर इन बातों को लेकर कोई चर्चा है ही नहीं। इवन मीडिया हो, सोशल मीडिया हो या फिर थिंक टैंक ग्रुप, किसी के तरफ से भी मार्टिन ब्रेकर के ejection seats को लेकर कोई सवाल उठाया नहीं जा रहा है। दूसरी तरफ अगर देखा जाए तो दोस्तों, कुछ दिन पहले ये भी खबर आया था कि इन ejection seats को भारत के द्वारा कुछ अन्य ejection seats से बदला जाएगा, क्योंकि एयरक्राफ्टों को भारत अर्जेंटीना को एक्सपोर्ट करना चाहता है। हालांकि ये भी खबर था कि Tejas एयरक्राफ्टों में इस्तेमाल होने वाले रशियन कंपोनेंटों को भी अन्य देशों के कंपोनेंट इवन स्वदेशी कंपोनेंटों से रिप्लेस किया जाएगा, ताकि इन एयरक्राफ्टों के ऊपर किसी भी तरीके का कोई भी प्रतिबंध का छाप ना पड़े। मतलब इंडियन एयरफोर्स के जो Tejas एयरक्राफ्ट है उसमें इस्तेमाल होने वाले मार्टिन ब्रेकर के ejection seats के खराबी या बड़े प्रॉब्लम के संभावनाओं के दरमियान इसे बदलने का भी एक चांस है। लेकिन दोस्तों, जिस तरीके से बताया जा रहा है कि cartridge में इशू है तो ऑब्वियसली मार्टिन ब्रेकर के तरफ से इन इश्यूज को सॉल्व किया जाएगा, जो भारत के लिए बड़ा चिंता का विषय नहीं बनेगा। पर अगर संपूर्ण ejection seats को ही बदलना पड़ता है तो BAE Hawk advance jet trainer एयरक्राफ्टों के fleet के लिए काफी बड़ा विषय बनेगा। हालांकि Tejas एयरक्राफ्टों के लिए इतना बड़ा विषय इसलिए नहीं बनेगा क्योंकि इंडियन एयरफोर्स के बेड़े में ज्यादा संख्या के Tejas एयरक्राफ्ट नहीं है। दोस्तों, आपके जानकारी के लिए बता दूं कि इंडियन एयरफोर्स के बेड़े में केवल मात्र बत्तीस Tejas मार्क वन एयरक्राफ्टों को अब तक शामिल किया गया है, जबकि इन एयरक्राफ्टों के जो ट्विन सीटेड वेरिएंट है उसका प्रोडक्शन शुरू हो चुका है। हालांकि दूसरी तरफ Tejas मार्क वन ए एयरक्राफ्टों के भी प्रोटोटाइप तैयार हो चुका है और साल 2024 से इन एयरक्राफ्टों को भी इंडियन एयरफोर्स के बेड़े में शामिल किया जाना है। दूसरी तरफ दोस्तों, भारत के पड़ोसी देश मतलब पाकिस्तान को देखें तो पाकिस्तानी एयरफोर्स के जंग फाइटर मतलब जे एफ सेवनटीन में भी मार्टिन ब्रेकर के ही ejection seats का इस्तेमाल किया गया है। ऐसे में खबर तो ये भी है कि पाकिस्तान इन ejection seats को चाइना के ejection seat से इसीलिए भी बदलना चाहता है क्योंकि पाकिस्तान के तरफ से भी अर्जेंटीना को एयरक्राफ्टों का ऑफर किया जाना है। हालांकि चाइना के ejection seats का इसमें इस्तेमाल हो रहा है कि नहीं या होने का कोई संभावना है कि नहीं, ये अब तक क्लियर नहीं हो सका। दोस्तों, मार्टिन ब्रेकर के ejection seats के बारे में अगर हम थोड़ा और जानेंगे तो आपको पता चलेगा कि इन ejection seats का इस्तेमाल दुनिया के बेहतरीन से बेहतरीन इवन सबसे मॉडर्न और एडवांस एयरक्राफ्टों में किया जाता है, जिनमें F thirty five, Eurofighter Typhoon, J S thirty nine Gripen E जैसे एयरक्राफ्ट शामिल है।
हालांकि ऐसे ejection seats के निर्माण का काम ज्यादातर अमेरिकी company Collins Aerospace, United Kingdom के मार्टिन ब्रेकर, रशिया के एनपीपी जेवियड, चाइना के एरोस्पेस लाइफ सपोर्ट इंस्टीट्यूट और चेक रिपब्लिक के एरो वाराकोडी एरोस्पेस के तरफ से किया जाता है। दोस्तों, दुनिया में काफी कम देश और काफी कम कंपनी है जो इस तरीके के ejection seats का निर्माण करता है। हालांकि ejection seats के जो टेक्नोलॉजीज है उसे काफी क्रिटिकल और काफी महत्वपूर्ण टेक्नोलॉजी के रूप में देखा जाता है, क्योंकि इसे काफी कम समय के अंदर रिएक्टिव होकर काम करना पड़ता है और संपूर्ण रूप से ejection seat के ऊपर ही पायलट के सेफ्टी निर्भर करता है, क्योंकि अगर aircraft हवा में अपना संतुलन खोता है या aircraft के ऊपर किसी भी तरीके का कोई भी हमला होता है या aircraft के कोई कंपोनेंट फेल होने के कारण aircraft क्रैश होने का संभावना होता है, तब पायलट के द्वारा ejection seats को ही खींच के अपने आप को aircraft से बाहर निकाला जाता है और पैराशूट के द्वारा जमीन पे अपने आप को सुरक्षित उतारा जाता है। पर दोस्तों, इस तरीके के ejection seats के अगर मार्केट को देखा जाए तो दुनिया में सबसे बड़ा शेयर तो मार्टिन ब्रेकर के पास ही है। रिपोर्ट के मुताबिक दुनिया में जितने भी ejection seats इस्तेमाल होता है या ejection seat का जितना बड़ा मार्केट है उसके लगभग 50% सीट्स को मार्टिन ब्रेकर के द्वारा ही सप्लाई किया जाता है, जबकि चाइना के कंपनियों के द्वारा जिन सीट्स का निर्माण किया जाता है वो बेसिकली चाइना के डोमेस्टिक एयरक्राफ्टों में इस्तेमाल होता है और चेक रिपब्लिक के तरफ से केवल मात्र आउट ऑफ प्रोडक्शन एयरक्राफ्टों के लिए ही इस तरीके के सीट्स का निर्माण किया जाता है। दोस्तों, मार्टिन ब्रेकर के तरफ से जिन सीटों का फिलहाल निर्माण किया जा रहा है उनमें मार्क टेन से लेकर मार्क अठारह तक शामिल है और इन सीटों को सबसे बेहतरीन और सबसे हाई क्वालिटी के सीट के रूप में भी देखा जाता है, जबकि ये कम स्पेसेस वाले एयरक्राफ्टों में भी इस्तेमाल हो सकता है। मार्टिन ब्रेकर के तरफ से अपने डोमेस्टिक मार्केट में इन सीट्स का इस्तेमाल जहां पे किया जाता है तो वहीं पे मार्टिन ब्रेकर के मार्केट इतना बड़ा होने के कारण एक तरीके से इसी कंपनी के बलबूते पे ब्रिटेन के द्वारा अर्जेंटीना को एयरक्राफ्टों के एक्सपोर्ट को रोक के रखा हुआ है। आपके जानकारी के लिए बता दूं कि जिस भी aircraft में मार्टिन ब्रेकर के ऐसे ejection seats का इस्तेमाल हुआ है, ब्रिटेन उन एयरक्राफ्टों को अर्जेंटीना को एक्सपोर्ट करने से रोक देता है, जिस वजह से एफ ए फिफ्टी और चाइना पाकिस्तान जे एफ सेवनटीन मतलब जंग फाइटरों में भी इन सीटों को बदलने का इरादा रखा जा रहा है और भारत भी संभावित इन सीटों को अर्जेंटीना को aircraft एक्सपोर्ट करने के लिए बदल दे। तो दोस्तों, ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को ही प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।